साथियों, बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक, बड़ा रोमांटिक टॉपिक। कितने वीडियो डाले, पति कहाँ सोए, पत्नी पत्नी कहाँ सोए, कौन राइट में सोएगा, कौन लेफ्ट में सोएगा, बेड कहाँ पर आएगा, ताकि दोनों के बीच में बड़े प्यार और उसके बाद भी उनका उजड़ा हुआ है संसार। क्यों हुआ ऐसा? एक सीन दिखाता हूँ आपको। एक बेडरूम है, husband है वहाँ पर, Wife है, रात के साढ़े ग्यारह पौने बारह बज रहे हैं और उस कमरे में पिन ड्रॉप साइलेंस, बिल्कुल चुपचाप। लेकिन वो दोनों सोए नहीं है, कुछ कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, आइए मैं आपको बताता हूँ इस वीडियो में। चलते रहिए इसमें आखिर तक, क्या चल रहा है उस रूम के अंदर।
अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त सेलिब्रिटी vastu consultant, वास्तुशास्त्र के एनसाइक्लोपीडिया डॉक्टर आनंद भारद्वाज।
नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे इस खास चैनल पर, जिसमें आपसे बातें करता हूँ वास्तुशास्त्र की उन चीज़ों के बारे में जिनको आप ढूंढते हैं पर आसानी से नहीं मिलती। बात करता हूँ मैं लॉजिकल और साथ साथ करता हूँ साइंटिफिक। आज का टॉपिक बहुत ज़बरदस्त, बड़ा इंटरेस्टिंग, आपको लगेगा रोमांटिक है, बहुत ज़्यादा रोमांटिक है, क्योंकि पति पत्नी के सोने के बारे में बात कर रहे हैं। पर आपको बताऊं मैं एक बात, मेरा एक मित्र है, एडवोकेट है वो, उससे बात होती रहती है, वो डाइवोर्स के केस ही अटेंड करता है, वो उसमें डील करता है वो। और उसका कहना है कि भारद्वाज जी आजकल केस खूब आ रहे हैं, पिछले इतने जो डाइवोर्स के केस हैं पिछले दस बीस साल में नहीं आए जितने के पिछले दो चार छः साल में आ गए। इसका मतलब यह है कहीं ना कहीं दूरियां बढ़ रही हैं, कहीं ना कहीं खटाव, कहीं ना कहीं टकराव हो रहे हैं, कहीं ना कहीं इसके दोनों के बीच में खटास पैदा हो रही है। और लोग मुझे कहते हैं भारद्वाज जी हमारे बीच में कुछ गलत चल रहा है, अच्छा नहीं चल रहा, नॉर्मल नहीं चल रहा हमारे बीच में, मेरे मेरी पत्नी के बीच में। लेकिन मैंने आपके वीडियो देखे, एक नहीं देखे, कई वीडियो देखे, लेकिन जिस तरह से आपने बताया उसके बाद भी मज़ा नहीं आया। मज़ा कैसे आएगा? क्योंकि फैक्टर कुछ और होते हैं। हम जब सोते हैं, अपने बेडरूम में सोते हैं, पहली बात तो ये जिनको ये नहीं पता कि किसको कहाँ सोना है। सोने की जब बात आती है तो माइंड में क्या घूमता है हमारे कि पावर में आ जाऊं। पत्नी सोचती है मैं पावर में आ जाऊं, husband को दबाऊं, और husband सोचता है, पति सोचता है कि मैं पावर में रहूं और ये मुझसे दब के रहे। साथियों, दोनों में से कोई भी कम पावरफुल नहीं होना चाहिए, कोई भी डोमिनेटिंग या डोमिनेटेड नहीं होना चाहिए। तो फिर vastu क्यों बात करता है, कौन दाएं सोए, कोई कौन बाएं सोए, इसके पीछे रीजन क्या है, यही तो आपको बता रहा हूं मैं। यहां पर सवाल सीनियरिटी का आता है, पावर का नहीं आता। डोमिनेशन की यहां पर कोई भी बात नहीं आती vastu में।
अगर देखा जाए तो जितने भी लिंग हैं, जितने भी जेंडर्स हैं, वो सब एक जैसे होते हैं, उनमें कोई अंतर नहीं होता। अब वास्तु कैसे यहाँ पर अपना रोल प्ले करता है, जब वास्तु कनेक्शन आप समझेंगे तो हो सकता है आज ही आप अपने बेडरूम को देखेंगे, सोने की जगह को देखेंगे और आपको समझ में आएगा कि पति पत्नी के बीच में टकराव क्यों रहता है और क्यों अच्छी नींद नहीं आती, क्यों बीमारी भी रहती है, क्योंकि सोने की दिशा के साथ में हमारा जिधर करवट लेके सोते हैं इसका कनेक्शन हमारी हेल्थ के साथ भी है। ये सब बातें आपको बताऊंगा। आइए चलते हैं आज का टॉपिक स्लीपिंग डायरेक्शन, पति पत्नी व प्यार, वास्तु कनेक्शन। जी हाँ, हम जब वास्तु की बात करते हैं तो ये समझाने की कोशिश करते हैं। इसके बाद आपको लेके चलता हूँ एक और बेडरूम में। ये देखिए बेडरूम में husband Wife बहुत अच्छा यहाँ पर उनको फील हो सकता है सोने के लिए। ज़्यादातर केस में क्या होता है कि हमने बताया पीछे वॉल है, देखिए पीछे दीवार होनी चाहिए इसके, अगर पीछे सॉलिड वॉल होती है तो बहुत अच्छा होता है। और ये जो बेडरूम आप देख रहे हैं, इस बेडरूम के ईस्ट में ये देख रहे हैं विंडो है, पूर्व दिशा में विंडो, दक्षिण में इनकी जो है दीवार आई है, पीछे सॉलिड वॉल, बहुत अच्छी पोजीशन वास्तु के अनुसार। इसके बाद नेक्स्ट आता है, एक ऐसा कपल भी होता है साथियों, कहीं ये सीन आपके साथ तो नहीं हुआ कभी? होता क्या है कि बहुत बार जो ना छोटी छोटी बिना बात की बातों के ऊपर मन मुटाव हो जाता है हमारा, और जब husband Wife के बीच में, पति पत्नी के बीच में दूरियां बढ़नी शुरू होती हैं तो उससे ज़्यादा गंदा दिन कोई नहीं होता। बिल्कुल ना खाने को दिल करता है, ना पीने को दिल करता है, काम करने को दिल नहीं करता, किसी से बात करने को दिल नहीं करता, बहुत ज़्यादा मूड खराब रहता है। और जब ये आगे बढ़ जाती है चीज़, यही जाकर के आगे डाइवोर्स में में कन्वर्ट होती है। और जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि एडवोकेट मेरा वकील दोस्त कहता है, सर आजकल जो है डाइवोर्स के केसेस खूब आ रहे हैं, बढ़िया होके आ रहे हैं। ठीक है, आने नहीं चाहिए मेरे हिसाब से। जब कहते हैं ना कि जो रिश्ता होता है पति पत्नी का ऊपर से बन के आता है, लिखा हुआ है डिस्टाइंड है, तो डिस्टाइंड है तो टूटता क्यों है? अब देखिए कारण बहुत सारे होते हैं, वास्तु भी इसमें आपको गाइड करता है। सबसे पहले देखिए कि जब ऐसी नौबत आती है कि एक का मुंह उधर एक का मुंह उधर, छत्तीस का आंकड़ा बन गया, बेडरूम के अंदर जाए सोने को दिल नहीं करता, मैं जा रहा हूँ काम से, यहाँ से उठ के अपने काम पे जा रहा हूँ, जहाँ भी जा रहा हूँ, और मूड ख़राब सबका सब हो रहा है। तो देखिए कुछ पोजीशन बनती हैं वास्तु के हिसाब से। मैंने पहले भी वीडियो डाली हैं, आज फिर से क्लियर कर रहा हूँ और कुछ एडवांस बातें बता रहा हूँ पहले वाले वीडियो से, जो पहले वीडियो में आपको नहीं मिली थी। अब देखिए मैं आपको लेके चलता हूँ, आपका जो भूखंड होगा वो कुछ इस शेप का हो सकता है, ये नहीं उसमें जो दिशाएँ हैं वो कुछ इस तरह से हो सकती हैं। जब दिशाएँ आपकी इस तरह से होंगी तो इसका मतलब यह है कि हो सकता है कि आपका बेडरूम यहाँ कहीं बना हुआ हो, इधर बना हुआ हो, यहाँ भी हो सकता है, कहीं भी हो सकता है। तो इस केस में क्या करना है, सवाल पति पत्नी जब सोते हैं किसी बेडरूम के ऊपर, मैं फिर से रिपीट करता हूँ, दाएं और बाएं का नहीं होता।
राइट और लेफ्ट का कोई चक्कर नहीं है। हाँ, शादी में कहते हैं पंडित जी अब दाएं आ जाओ, वामांगी बन गए, आप दक्षिण में आ जाओ, वो कुछ नहीं है, वो तो वहाँ की जो एक प्रोसेस है वहाँ का। उसके बाद जब यहाँ पर आते हैं तो यहाँ पर दाएं बाएं का कोई चक्कर नहीं है। जगह होती है कि कौन सी जगह ज़्यादा सीनियरिटी वाली है, हमें यहाँ पर जो है सीनियरिटी का ध्यान देना है। अब देखिए, अब जो ये देखना है दक्षिण दिशा बन जाती है यहाँ पर, तो दक्षिण दिशा में क्या होता है कि अगर आप सोते हैं, पति पत्नी सोते हैं और दक्षिण में अगर आपने अपना हेड किया हुआ है तो आपके बेड की पोजीशन कुछ इस तरह से आएगी, बिल्कुल क्लियर। पति कहाँ सो रहा है? लेफ्ट में सो रहा है। लेफ्ट में क्यों सो रहा है? क्योंकि यहाँ पर जो है ये जगह जो बनेगी, ये जगह है, ये साउथ वेस्ट है, दक्षिण पश्चिम है, नैऋत्य कोण के पास है। देखिए बिल्कुल इसके पास में है, ये पति जो है बिल्कुल नैऋत्य कोण के पास में आया हुआ है और ये थोड़ा सा डिस्टेंस के ऊपर गई है। समझने की छोटा सा पॉइंट है, समझना आसान। अब इसके बाद आते हैं हम, अगर मान लिया यहाँ पर जो है ये अगर पति पत्नी का जो सोने की पोजीशन है ये नहीं है, मान लेता हूँ वो जो है अपना सिर करते हैं ईस्ट में, पूर्व दिशा में करते हैं अगर, तो उनकी जो सोने की दिशा है, अब देखिए क्या हो रहा है इस केस में। यहाँ पर अगर पूर्व दिशा में, इधर पूर्व हो गया, तब यहाँ देखिए पति, ये पति है, ये जो पति है ये देख रहे हैं आप बिल्कुल बिल्कुल साउथ वेस्ट के पास में, ये देखिए पति यहाँ पर पति आ गए और ये देखिए पति की दिशा बिल्कुल यहाँ से पास में है और Wife की दूर हो गई। देखिए दक्षिण पश्चिम के पास जो रहेगा वो सीनियरिटी में रहेगा और उसके पास सीनियरिटी होनी भी चाहिए। बहुत बार ज़्यादातर कल्चर्स के अंदर जो husband होते हैं आमतौर पे एज में थोड़े से बड़े होते हैं, वैसे भी सीनियरिटी बनती है। अब इसके बाद आते हैं हम एक और पोजीशन के ऊपर। पति पत्नी के सोने की जो थर्ड पोजीशन है साथियों, वो कुछ इस प्रकार हो सकती है। आप देखिए, अगर उनका हेड, पति पत्नी का हेड सरहाना यदि होता है पश्चिम दिशा में, वेस्ट में होता है, तब उनके सोने की दिशा ये बनेगी। अब इसके बाद एक दिशा और भी बनती है, वो बनती है नॉर्थ। ये जो नॉर्थ की दिशा बनती है साथियों, इस नॉर्थ दिशा में कभी भी नहीं सोना चाहिए किसी को। ये जो है सबसे ज़्यादा गलत दिशा होती है, नॉर्थ में सिर करना उत्तर दिशा में। अब मैं आपको लेके चलता हूँ एक दूसरे केस में, जिसमें कि हम बात करेंगे अगर आपका प्लॉट घूमा है। चलिए, ये तो आपने देखा कि हाँ आपका जो है प्लॉट यहाँ पर घुमा हुआ नहीं है, सीधा सीधा प्लॉट है आपका। लेकिन यदि आपका प्लॉट घुमा हुआ है सपोज, तब आप क्या करेंगे, तब उसमें भी आपको ध्यान देना होगा। आप देखेंगे कि अगर आपका प्लॉट घुमा हुआ है, ज़्यादातर प्लॉट घुमे हुए होते हैं, ज़्यादा भूखंड आपको देखते हैं ऐसे मिलते हैं। अगर ऐसी पोजीशन आती है कहीं पर, तब आपने क्या करना है कि हो सकता है कि आपका बेडरूम यहाँ कहीं पर हो सकता है, साउथ में या वेस्ट में जैसे बनाते हैं हम। तब अगर आपका बेड मान लेता है कि यहाँ पर आपका जो है बेडरूम बन जाता है या इधर बन जाता है, कहीं बनता है, तब उस केस में क्या करना है, जो फर्स्ट पोजीशन सोने की बनती है हेड की, vastu के अनुसार आपको पता है कि नॉर्थ में कभी हेड नहीं करते, उत्तर दिशा में कभी हेड नहीं करते। तो इसमें जो हमारी फर्स्ट पोजीशन बनेगी वो ये बनती है। देखिए इसमें क्या हो रहा है, इसमें हमारे पास दो दिशाएं हैं। एक दिशा क्या जा रही है, ये साउथ, ये साउथ के पास है। यहाँ पर जो husband है, जो यहाँ पे जो पति है वो देखिए बिल्कुल साउथ के पास है, और जो पत्नी है वो साउथ से दूर है। ठीक है, ये पोजीशन बिल्कुल ठीक, इसमें कोई समस्या बिल्कुल भी नहीं। अब इसके बाद जो सेकंड पोजीशन बनेगी वो ये बनती है कि जिस केस के अंदर ये ऐसे ना होके यहाँ पर जो है ये ऐसे नहीं सो रहे हैं और उनको अपना सराहना किसी भी कारण से, बहुत बार ऐसा नहीं होता कि हम जैसे वास्तव में कहते हैं ऐसे सो जा सो जाएंगे, बहुत बार सराहना बदलना पड़ता है। अब साउथ ईस्ट जो दक्षिण पूरब बनता है, यदि वहाँ पर किसी को अपना हेड करना पड़ता है, सराहना करना पड़ता है। देखिए इसमें भी आप देख रहे हैं कि क्या हुआ इस केस में, आप देखिए ये जो पति पत्नी है दोनों, इनमें से ये जो है इसका जो जो पोजीशन है, जो husband की पोजीशन है वो साउथ वेस्ट की तरफ है, दक्षिण पश्चिम की तरफ है। और ये देखिए यहाँ पर जो है यहाँ साउथ वेस्ट आ जाएगा, ये देखिए यहाँ पर साउथ वेस्ट आ गया, दक्षिण पश्चिम आ गया, पति बिल्कुल उसके पास में है साउथ वेस्ट के, पत्नी उससे दूर चली जाती है। देखिए पत्नी थोड़ा सा वहाँ से दूर है और इस केस में ऐसा। इसके बाद में अगर पोजीशन ऐसे नहीं बन पाती किसी वजह से, तब एक पोजीशन बनती है कि आपका सराहना जो है वो आता है नॉर्थ वेस्ट में, उत्तर पश्चिम में आता है। यदि आपका सराहना उत्तर पश्चिम में आता है तो ध्यान क्या करना है आपने कि आप सोते समय अपना जो husband है, husband की जगह जो है देखिए फिर यहाँ दक्षिण पश्चिम की तरफ आ रहा है। husband Wife जो पति पति, पति है, देखिए दोनों हर केस के अंदर जो है या तो दक्षिण के पास गए या फिर दक्षिण पश्चिम साउथ वेस्ट की तरफ गए, ये सबसे अच्छी पोजीशन है। और अगर कहीं सराहना आपको अगर करना, वैसे ये बहुत अच्छी पोजीशन नहीं है, इसको जीरो पोजीशन बोलते हैं, क्योंकि इसमें क्या हो रहा है इस बेड के अंदर यहाँ पर जो है एक तरफ तो हमारे आ रहा है ये वाला जो कोना बनता है हमारा, इसमें ये कोना इस बेड का बनता है नॉर्थ और इसका ये बनता है वेस्ट। तो क्या हो रहा है, ये जो नॉर्थ है ना, नॉर्थ का जो पोजीशन है बहुत अच्छी नहीं बनती husband Wife के बीच में, तो ज़्यादा अच्छा रहता है कि साउथ वेस्ट में, दक्षिण पश्चिम में नैऋत्य कोण में अगर अपना सिर करें घूमे प्लॉट में तो बहुत अच्छा है, नहीं होता तो आप साउथ ईस्ट में आग्नेय कोण की तरफ भी अपना हेड कर सकते हैं। नॉर्थ वेस्ट को अवॉइड करना चाहिए और नॉर्थ ईस्ट में नहीं करना चाहिए। बहुत आसान आज के वीडियो में आपको बताया मैंने, घूमे प्लॉट में, सीधे प्लॉट में, पति कहाँ सोए, पत्नी कहाँ सोए, किसको क्या मिलेगा और कैसे। हाँ, मैंने आपसे कहा था वीडियो के शुरू में, पति पत्नी रात के साढ़े ग्यारह पौने बारह बजे और husband Wife दोनों के दोनों अपने बेडरूम के अंदर है, दोनों में से कोई भी नहीं सोया, जाग रहे हैं, कर क्या रहे हैं, हो सकता है आप भी वही कर रहे हों। क्या करते हैं आप? रात के समय हम लोग अपना फ़ोन खोल लेते हैं, वीडियो निकाल रहे हैं और कुछ और कर रहे हैं, फेसबुक कर रहे हैं। और बहुत बार क्या होता है कि husband Wife जो है ये अपने अपने ऑफिस के काम शुरू कर देते हैं। किसी ने लैपटॉप खोल लिया, किसी ने क्लाइंट से बात करनी शुरू कर दी, किसी ने मैसेज भेजने शुरू कर दिए। तो ये जो फ़ोन है ना, रात के समय दस बजे के बाद इस फ़ोन को तो मेहरबानी करके अपने बेड से दूर कर ही दो। एक मेरा और दोस्त है, वो रात में यही करता है, रात को दस ग्यारह बजे साढ़े ग्यारह बजे तक करता रहता है, अपने फ़ोन पर लगा रहता है। तो उसने बताया कि मेरी वाइफ ने कल मुझसे एक बात बोली, परसों में मुझसे एक बात बोली कि आप जो है रात के समय ये जो काम कर रहे हैं, अगर दिन के समय करते कितना अच्छा। तो उन्होंने बोला कि मैं तो लास्ट की आज की जो लास्ट न्यूज़ है वो देख रहा हूँ, बस न्यूज़ देख लूँ रात के समय में। तो उन्होंने ये कहा कि आप तो मीडिया में हैं, अगर ये काम आप पहले कर लेते तो आज पता नहीं कितने बड़े आदमी बनते। तो हर काम का एक समय होता है। इन सब कहानियों का मेरा एक ही मकसद था कि आप अपने समाज में, गली मोहल्ले में, अपने पड़ोस में एग्जाम्पल बन जाएं, उदाहरण लें लोग आपका कि देखिए कितना अच्छा कपल है। अगर आपने मेरा इस चैनल पहली बार देखा था, इसको सब्सक्राइब करना मत भूलना, और हाँ, शेयर भी करना और लाइक भी करना, इससे मेरा हौसला बढ़ता है। अगले वीडियो में फिर से आपसे मुलाकात करता हूँ, एक नया टॉपिक लेकर आऊँगा जिसके पीछे आपको बताऊँगा लॉजिक क्या होता है, vastu क्या होता है। मिलते हैं अगले प्रोग्राम पे, तब तक के लिए दिया मुझे इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद, thank you, और बहुत बहुत ध्यान रखें अपना और अपने परिवार का।